बिहार की राजधानी Patna से एक हैरान करने वाली तस्वीर सामने आई। वहां मामूली विवाद में दो गुटों के लोग आपस में भिड़ गए और ये बताया गया कि इन लोगों के बीच बाढ़ की मार झेल रहे इलाके में नाव चलाने के मुद्दे पर बात बिगड़ी थी,
जो सुलझने के बजाय उलझती चली गई। वहां हंगामा होने लगा। देखते ही देखते दोनों गुटों के लोगों के बीच मारपीट शुरू हो गई। नौबत ये आ गई कि वो एक दूसरे की जान लेने पर उतारू दिखे। उन्होंने कुर्सियों से भी हमला किया। एक शख्स को तो तीन लोगों ने घेर लिया। एक लगातार उसे कुर्सी से मारता रहा, दूसरे ने उसे पकड़ लिया और तीसरे ने उसे पीटने के लिए डंडा उठा लिया। उन्हें देखकर ऐसा लगा मानो उन्होंने उसकी जान लेने का मन बना लिया हो। वो आदमी चीखता चिल्लाता रहा, लेकिन उन लोगों का दिल नहीं पसीजा। वो आखिरकार जमीन से उठा और जो शख्स लाठी से मार रहा था उसके हाथ को पकड़ लिया। कुछ लोगों ने भी उसे ऐसा करने से रोका, लेकिन उसके सिर से बहता खून रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। ऐसे में उसके सिर पर कपड़ा बांधा गया। इस बीच पुलिस की टीम भी वहां पहुंच गई। बताया गया कि इस हंगामे के दौरान तीन लोग जख्मी भी हो गए, जिन्हें बाद में अस्पताल ले जाया गया।
सौबात की एक बात यह कि हम लोगों ने गांवों की राजनीति में उलझकर गुटबाजी की ऐसी दीवार खड़ी कर ली है जो तटबंध तोड़ने वाले बाढ़ से भी नहीं टूटती, जिसका नमूना Patna के पास एक गांव में दिखा, जहां बाढ़ में फंसे लोगों को बचाने के लिए अपनी मर्जी से नाव चलवाने की जिद में मौजूदा और पूर्व मुखिया के समर्थक एक दूसरे का सिर फोड़ने पर उतारू हो गए।